हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, जो बड़ी-बड़ी आईटी कंपनीज है जैसे कि लाइक टीसीएस, विप्रो, उसके साथ ही Infosys, HCL Tech और टेक महिंद्रा, ये टॉप की 5 कंपनी है हमारे देश की, ठीक है। और ये पांचों को पांचों जो कंपनी है दोस्तों निफ्टी में भी है, ठीक है, और एमएससीआई इंडेक्स में भी है, ठीक है। और ये इस इंडेक्स के बारे में तो हम बहुत बार बता चुके हैं और आगे भी हम बताने वाले हैं इसी वीडियो में। तो इन पांचों कंपनी को बहुत बड़ा कंपटीशन मिल सकता है, ठीक है, एक कंपनी से, या आप बोल सकते हैं कि इन पांचों कंपनी को हम इग्नोर करके क्या कर सकते हैं, इस एक कंपनी के ऊपर फोकस रख सकते हैं। इग्नोर वैसे नहीं करना है, एक मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। ये तो बेस्ट कंपनी है, इनको तो पोर्टफोलियो में जगह फर्स्ट मतलब पहली बार में देना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब हमें इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अब ये कंपनी भी कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं रह गई है। तो हम किस कंपनी की बात करें, चलो वो मैं आपको बता देता हूँ। मार्केट आज प्रेशर में है, पहले तो आप देख सकते हैं, और मार्केट अभी ट्रेडिंग कर रहा है 18,238 पर, और मार्केट ने लो लगा दिया है 18,220 का, ठीक है। तो चलिए आप चलते हैं सीधा और देखते हैं कि वो कंपनी कौन सी है जो इन कंपनियों को कंपटीशन दे सकती है। मैं तो वो कंपनी का नाम है दोस्तों Larsen and Toubro Infotech Limited, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में एलटीआई के नाम से भी जानते हैं। अब ये कंपनी कैसे कंपटीशन दे सकती है, सभी को पता है दोस्तों कि जो इस कंपनी का और जो माइंडट्री है, जो एल एन टी ग्रुप की ही कंपनी है, वैसे फिलहाल में तो अभी दोनों कंपनियां एक मिड कैप आईटी कंपनी है, लेकिन जब ये दोनों कंपनियां जुड़ जाएगी, ठीक है, तो ये एक लार्ज कैप कंपनी बन जाएगी, ठीक है। लार्ज कैप कंपनी बनने के बाद इसका पायदान कौन सा रहेगा, देखिए बताता हूँ। टीसीएस, इन्फोसिस, उसके साथ ही HCL Tech और विप्रो, और विप्रो के बाद जो टेक महिंद्रा आती है पांचवी कंपनी, वो उसको बीट करके ये पांचवी कंपनी बन जाएगी बाय मार्केट कैप के हिसाब से, ठीक है। फिर आएगा दोस्तों टेक महिंद्रा का नाम, तो ये टॉप की 6 कंपनी आ जाएगी फिर, जिनका मार्केट कैप 1 लाख से ऊपर हो जाएगा। तो ये कंपनी जब दोस्तों मिड कैप से, ठीक है, मिड कैप से लार्ज कैप में प्रवेश करेगी या एंटर करेगी, तो ये कंपनी का जो पायदान है, इसका जो मतलब आप बोल सकते हैं कि जो इसका औकात है मार्केट में, वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये कंपनी दोस्तों क्या करेगी, इन पांचों कंपनियों को बड़ा-बड़ा कंपटीशन देगी मार्केट में, क्योंकि जब दोनों कंपनियों के कस्टमर मिलेंगे, ठीक है, दोनों कंपनियों के जब क्लाइंट मिल जाएंगे, तो दोनों कंपनियां कितना अच्छा प्रॉफिट मार्केट में निकालेगी, रेवेन्यू जनरेट करेगी, ये आप एग्जाम्पल के रूप में भी देख सकते हैं, ठीक है।
अब देखिए, अब मर्जर का न्यूज़ जैसे ही फाइनल हो गया, ठीक है, कि मतलब अब आखिरी स्टेज पे मर्जर चल रहा है, बहुत जल्दी मर्जर कंफर्म होने वाला है। हमने स्वैप रेशो के हिसाब से आपको बता भी दिया है कि जो स्वैप रेशो के हिसाब से कौन से कितना शेयर मिलेगा। मतलब माइंडट्री के अगर आपके पास 100 शेयर है तो कितने शेयर मिलेंगे, इस कंपनी के 73 शेयर मिलेंगे, ऐसा हमने बता भी दिया है आपको ऑलरेडी, ठीक है। तो देखिए अभी यहाँ पर हम देख रहे होंगे कि लास्ट कुछ दिनों से इनमें गिरावट आ रही है। तो वो गिरावट क्यों आ रही है, देखिए 5 दिन में ये 5-6% गिर चुका है, जबकि न्यूज़ तो बहुत अच्छा है, भागना चाहिए, तो ये क्यों गिर रहा है? अब ध्यान से समझिए, जो एम एस सी आई इंडेक्स है, ठीक है, एम एस सी आई इंडेक्स दोस्तों मतलब फॉरेन इन्वेस्टर का इन, इन्वेस्टर के लिए वो इंडेक्स बनाया गया है। जैसे हमारे यहाँ पर निफ्टी 50 है ना, वैसे ही M S C I index foreign investor के लिए बनाया गया है। तो जैसे हमारे यहाँ रिटेल इन्वेस्टर जो नया व्यक्ति मार्केट में आता है, छोटा पैसा लेके 10 20 30 50 हज़ार 1 लाख, ठीक है, तो वो सोचता है कि मुझे टेंशन फ्री कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है, रिस्क फ्री कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है। तो वो क्या सोचता है कि मैं ऐसी कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट करूंगा तो मैं मार्केट में सेफ रहूंगा, मुझे कभी लॉस नहीं होगा। तो वो क्या करता है, वो करता है निफ्टी की कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करता है, क्योंकि वो कंपनियां देश की अच्छी अच्छी कंपनियां हैं, ठीक है, जिनमें कोई गड़बड़ी नहीं है, वो अच्छा परफॉर्मेंस भी मार्केट में कर रही है, अच्छा रेवेन्यू भी निकाल रही है, मतलब निफ्टी का जो क्राइटेरिया फुल करती है वही कंपनी टॉप 50 में जा पाती है। तो वो इन्वेस्टर वहाँ पर जाके इन्वेस्टमेंट कर देता है तो उसको कोई टेंशन नहीं रहता है, और ये चीज़ें हमें भी पता है। तो यही की दो ही दोस्तों एम एस सी आई भी है। एम एस सी आई में वर्ल्ड की कंपनियां लिस्ट है, वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड में जो टॉप की कंपनियां हैं जिनकी कैटेगरी अच्छी है, जो एम एस सी आई इंडेक्स को दोस्तों जो उसका रूल और रेगुलेशन है वो पूरा फॉलो करती है, तो उन कंपनियों को वहाँ पर जगह मिलती है। तो फॉरेन इन्वेस्टर आते हैं, उनमें से सिलेक्ट करते हैं अपनी मनपसंद कंपनी और उसमें इन्वेस्ट करते हैं। तो जो फॉरेन इन्वेस्टर का जो फंड रहता है उसमें काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ते हमें देखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि उनमें फॉरेन इन्वेस्टर की सीधी सीधी नज़र जाती है उनको। अब देखिए हमारे मार्केट में तो 5-6 हज़ार कंपनियां लिस्ट है, ठीक है, तो फॉरेन इन्वेस्टर एक एक करके सब पे रिसर्च नहीं करेंगे, वो टॉप की कंपनियां उठाएंगे तो टॉप के लिए वो एम एस सी आई इंडेक्स में जाएंगे, ठीक है। तो ये सब कंपनियां जो टॉप की कंपनियां आई टी हमारी, ठीक है, जो पांचों का नाम अभी मैंने आपको बताया, ये सब एम एस सी आई इंडेक्स में लिस्ट है, ठीक है, जो टॉप का इंडेक्स है। और एम एस सी आई का एक मिड कैप इंडेक्स भी है, ठीक है, जैसे कि ये मिड कैप कंपनियां ना, तो इनके लिए भी एक इंडेक्स बना हुआ है। तो ये कंपनियां वो छोटे इंडेक्स में लिस्ट है, इस ये कंपनी और माइंडट्री। जब ये दोनों कंपनियां दोस्तों क्या हो जाएगी, मर्ज हो जाएगी, तो ये कंपनी दोस्तों क्या होगी, पहले तो मार्केट से निकलेगी। क्यों? क्योंकि देखिए जो माइंडट्री है, ठीक है, उसका तो पूरा अस्तित्व खत्म हो जाएगा, पूरा नामो निशान खत्म हो जाएगा, तो उसको तो बाहर निकालना ही पड़ेगा, ठीक है, बाहर निकालना पड़ेगा। तो जो फॉरेन इन्वेस्टर उन्होंने हमें से सोच लिया है कि इसको तो नई एंटिटी के रूप में मतलब मार्केट में लाया जाएगा, तो इसमें से क्या करने लगे, वो प्रॉफिट बुकिंग करने लगे, जिसके कारण क्या हो रहा है दोस्तों, शेयर में गिरावट आ रही।
अब ये कंपनी भी दोस्तों उसमें रहती, उसमें रहती क्योंकि रूल बदल गए हैं, जो मैंने आपको एग्जांपल के रूप में बता भी दिया था, ठीक है। एक वीडियो हमने पोस्ट किया था कि अब जो भी मर्जर होगा या कंपनियां अगर मान लीजिए एमएससीआई इंडेक्स में ऐड है तो वो ऐड रहेगी, खाली जो अलग एंटिटी है जो मर्ज हो जाएगी, ठीक है, तो उसको हटा दिया जाएगा। जैसे कि ये हो रही मर्ज तो इसको हटा दिया जाएगा। तो यहाँ पर भी मैं ये बता रहा हूँ, लेकिन इस कंपनी का क्या किया जा रहा है, नाम बदला जा रहा है, ठीक है। तो लार्सन एंड टुब्रो माइंडट्री के नाम से ये कंपनी क्या जाने जाएगी फिर, ठीक है, लार्सन एंड टुब्रो माइंडट्री के नाम से, तो जिसके लिए इसको भी निकाला जाएगा, ठीक है, इसको भी निकाला जाएगा क्योंकि नाम बदला जा रहा है, जिसके लिए इसको भी निकलना पड़ेगा। दोनों कंपनियां मार्केट से निकलेगी, तो दोनों में से जो फॉरेन इन्वेस्टर है शायद यहाँ से माल निकालना चालू कर दिए हैं, ठीक है। जब ये दोस्तों मर्ज हो जाएगी कंपनी, ठीक है, मर्ज होने के बाद दोस्तों क्या होगा, इसका मार्केट कैप बढ़ जाएगा, ये लार्ज कैप कैटेगरी में आ जाएगी, एक अच्छी खासी कंडीशन में आ जाएगी। तो इसको फिर हो सकता है कि निफ्टी फिफ्टी में भी जगह मिल जाए, ठीक है। एमएससीआई मेन इंडेक्स जिसमें टॉप फाइव जो आईटी कंपनियां हैं देश की, उसमें इसको जगह मिल जाए, ठीक है। फिर ये कंपनी अलग नाम से जब जाएगी तो ये इसमें भी लिस्ट होगी, ठीक है। और जो फिर इन्वेस्टर है फॉरेन इन्वेस्टर, वो इसमें फिर अच्छी तरीके से पैसा डालेंगे और अच्छी खासी कंडीशन में स्टॉक का जो प्राइस है वो हमें ऊपर जाते देखने को फिर मिल सकता है। अभी इसीलिए गिरावट हो रही है कि शायद फॉरेन इन्वेस्टर ये सोच के पैसा निकाल रहे हैं, लेकिन जब ये एक एंटिटी, नई एंटिटी बन के आएगी मार्केट में, ठीक है, जब एक अच्छा खासा मार्केट में प्रदर्शन करेगी। अब यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर देखिए आईटी सर्विस दो हज़ार, आईटी सर्विस पच्चीस दो हज़ार बाईस रैंकिंग, मतलब पच्चीस आईटी कंपनियां हैं वर्ल्ड की, ठीक है, दो हज़ार बाईस के रैंकिंग के हिसाब से, जिन्होंने अच्छा पैसा कमाया है और अच्छा पैसा बचाया है। तो सबसे पहले एक्सेंचर है, ठीक है, दुनिया की नंबर वन कंपनी, आप देख सकते हैं दुनिया की नंबर वन कंपनी है जिसने दो हज़ार बाईस में, ठीक है, इतना पैसा कमाया है, इतना पैसा, ठीक है, और दो हज़ार इक्कीस में इतना कमाया था। देन उसके बाद हमारी टीसीएस आ जाती है सेकंड नंबर पे, जिन्होंने दो हज़ार बाईस में इतना पैसा कमाया है, दो हज़ार इक्कीस में इतना कमाया था। इन्फोसिस की अगर मैं बात करता हूँ, इन्फोसिस तीसरे पायदान में पूरे वर्ल्ड में आप देख सकते हैं, ठीक है, टीसीएस दूसरे नंबर पे, और टीसीएस को अगर इस कंपनी को बीट करना होगा ना तो बहुत मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि डबल पैसा कमा रही है टीसीएस से, आप देख सकते हैं, ठीक है, और लगभग इन्फोसिस से तीन गुना, तो इन्फोसिस को तीन गुना ज़्यादा बिजनेस करना होगा। खैर कर रहे हैं कि आप एक साल के एक साल में अंतर देख सकते हैं। और फिर उसके बाद नौवें नंबर पे दोस्तों हमारी विप्रो है, ठीक है, विप्रो का नौवें नंबर पे पायदान है, और एचसीएल टेक्नोलॉजी का, एस सॉरी विप्रो का सातवें नंबर पे और एचसीएल टेक्नोलॉजी का सातवें नंबर पे। यहाँ पर क्या नौ और सात ऐसा क्या बताया जा रहा है, एक मिनट, अच्छा ये, ये तो ये कैटेगरी बताई जा रही है इक्कीस और बाईस के ना, तो इक्कीस में दोस्तों ये नौवें नंबर पे थी और इक्कीस में ये सातवें नंबर पे थी, तो बाईस में ये सातवें नंबर पे आ गई, ठीक है, और सातवें नंबर से ये आठवें नंबर पे चले गई बाईस में, मतलब एक पायदान एचसीएल टेक्नोलॉजी पीछे खसक गई है और इनसे जो आगे कंपनी थी वो आगे निकल गई है, ठीक है।
तो ऐसा भी हमें देखने को मिल रहा है। और उसके साथ ही जो एल टी आई है जिसके बारे में मैं अभी आपको बता रहा हूँ, उसका भी यहाँ पर नंबर है। देखिए टेक महिंद्रा जो टॉप की फाइव कंपनी ना टॉप पंद्रह में आ रही है, मतलब हमारी जो टॉप की फाइव आई टी कंपनीज है वो टॉप फिफ्टीन में आ रही है, ठीक है, यहाँ पर वर्ल्ड में। और जो एल टी आई के बारे में बता रहा हूँ उसका नंबर इक्कीसवें पायदान पे, इक्कीसवें पायदान पे, ठीक है, इक्कीसवें पायदान पे ये नंबर हमें देखने को मिल रही है। या हो सकता है कि जब दोस्तों ये कंपनी का मार्केट के बढ़ जाएगा, दोनों कंपनियां मर्ज हो जाएगी ना, जब ये कंपनी शायद मेरे को लग रहा है कि ये कंपनी भी टॉप फिफ्टीन में आ जाएगी, ठीक है। टॉप फिफ्टीन में जब ये कंपनी आ जाएगी ना तो ऊपर ऊपर देखते हैं कि यार देखिए, अब मान लीजिए कोई इन्वेस्टर आएगा और वो देखेगा कि अरे वर्ल्ड की कंपनी है, यहाँ पर टॉप फाइव कंपनी कौन कौन है, मैं इसमें इन्वेस्टमेंट कर देता हूँ, ठीक है। तो टॉप फाइव की कंपनी है ये है, तो जिसमें टी सी एस और इन्फोसिस, इनमें भी दोस्तों इन्वेस्टर बहुत अच्छे। कोई बोलता है टॉप टेन में मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो टॉप टेन में हमारी एच सी एल टेक्नोलॉजी और विप्रो भी आ रही है। कोई बोल रहा है कि मैं टॉप फिफ्टीन में इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो टॉप फिफ्टीन में अभी तो हमारी टेक महिंद्रा आ रही है। हो सकता है कि आने वाले समय में दोस्तों हमारी एल टी आई भी देख लें। खैर वो उस समय एल टी आई के नाम से नहीं जाने जाएगी, वो एल एन टी माइंडट्री के नाम से जानी जाएगी, ठीक है, या L N T Infotech Mindtree के नाम से जानी जाएगी, ऐसा कुछ नाम है, अभी वो पूरी तरीके से कंफर्म नहीं हुआ है। तो दोस्तों अब आपको क्या करना चाहिए, इनके ऊपर तो आप फोकस कर ही रहे हो, T C S, Wipro, Infosys, H C L Tech, Tech Mahindra, इनके ऊपर तो कर रहे हैं, लेकिन साथ में आपको एल टी आई के ऊपर भी करना चाहिए, क्योंकि आपके पास अगर, ठीक है, अगर आपके पास माइंडट्री के सौ शेयर है, ठीक है, माइंडट्री के अगर सौ शेयर है तो आपको एल टी आई के तिहत्तर शेयर मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि तिहत्तर शेयर मिलेंगे तो आपके पास अगर माइंडट्री के पचास शेयर है तो पचास और ख़रीद लीजिए, ठीक है, तो तिहत्तर मिल जाएंगे आपको। और उसी के साथ साथ ये एक नई एंटिटी के रूप में मार्केट में आएगी, काफ़ी बड़ी कंपनी बन के मार्केट में आएगी, तो ज़रूर आपको एल टी आई को क्या करना चाहिए, अपने फोकस में रखना चाहिए। तो यही चीज़ मैं बताने के लिए दोस्तों ये वीडियो आप लोगों तक लाया हूँ। बस अब आपको क्या करना है, इस मेरी रिसर्च रिपोर्ट को लाइक करना है और सर चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो थैंक यू दोस्तों।